कि अगर हमारी जनगणना नहीं कराई गई तो लोकसभा में उनको ये पूरी तरह से ये मुँह खानी देखना पड़ेगी।
हर तीसरा मंत्री मध्य प्रदेश के अंदर OBC बनाते हैं तो उससे कुछ होने वाला नहीं है।
वो लोग जो ये चाहते हैं कि आरक्षण नहीं होना चाहिए, उनके लिए भी जातिगत जनगणना जरूरी है।
मध्य प्रदेश में जातिगत जनगणना और OBC आरक्षण की मांग को लेकर OBC वर्ग विधानसभा चुनाव में लगातार हंगामा करता रहा है। चूँकि अब लोकसभा चुनाव 2024 करीब हैं, ऐसे में OBC वर्ग का क्या स्टंट आगामी रहेगा, हम बात करेंगे। हमारे साथ OBC वर्ग के कई लोग मौजूद हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार उनका जो मुद्दा था वो कहाँ तक पहुँचा है और कहाँ तक सफल हुआ है। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम धर्मेंद्र सिंह कुशवाहा एडवोकेट है और मैं OBC महासभा का राष्ट्रीय कोर कमेटी सदस्य हूँ।
कहाँ तक पहुँचा जो आपने विधानसभा में जो मुद्दा उठाया था वो अब कहाँ तक पहुँचा?
देखिए, विधानसभा के पूरे देश में अब अब ये मुद्दा ही मुद्दा बन गया है। हर जगह पर जाति जनगणना की बात होने लगी है। हम तो लगातार पहले पहले जिस बात को सरकारें कहते थे, पार्टियाँ कहती थी कि हम लोगों की योग्यता के आधार पर, आज जाति के आधार पर कर रहे हैं, टिकट भी दे रहे हैं जाति के आधार पर देख रहे हैं, उनकी उनकी हर स्थिति को देखते हुए जाति पर कर रहे हैं। हमने तो बार बार कह रहे हैं कि जब आप पेड़ पौधों की गिनती करा रहे हैं, जानवरों की गिनती करा रहे हैं, इजड़ों की गिनती करा रहे हैं, तो पिछड़ों की गिनती कराओ। और देखिए उसका और जो जनगणना का जो मुद्दा पूरे देश के अंदर चल रहा है उसका एक सार्थक आपको उसका जिस प्रकार से बोल रहे हैं कि जातिवाद बढ़ेगा, ये बढ़ेगा। और देखिए जिस प्रकार से भी सामाजिक न्याय की धरती बिहार से जब जनगणना कराई गई, वहाँ जैसे ही जनगणना कराने के बाद जब डाटा आया उसके बाद दो लाख नौकरी तेजस्वी यादव जी ने दी, तो उसमें किसी को नुकसान होने की कोई बात नहीं। अब जिस आज आज मोदी जी जिस बात को कह रहे हैं कि मेरी चार जाति हैं, आप संसद में क्यों बोल रहे हो कि मैं पिछड़े वर्ग की जाति, मैं पिछड़े वर्ग का हूँ, मैं पिछड़े वर्ग का हूँ, तो जब अब जब पिछड़े वर्ग के हो तुम तो फिर जनगणना कराने में क्या दिक्कत है, क्यों हिस्सेदारी नहीं दे पा रहे हैं? आज पूरे मध्य प्रदेश में जो शिवराज वही बात आज प्रधानमंत्री कह रहे हैं, वही बात आज Mohan Yadav कहने लगे। शर्म आना चाहिए इस बात के लिए भी, क्योंकि जिस बात को जिस आंदोलन के लोगों ने इस आंदोलन को चलाया तभी उनके कारण ही आज भारतीय जनता पार्टी को OBC मुख्यमंत्री देना पड़ा। ये बात तो है, हम लोग सब रोज कहते हैं, हमारे हर हर चैनलों पे बोल रहे हैं कि इस देश के अंदर आधे से ज़्यादा OBC है, हर दूसरा आदमी OBC है, लेकिन इस आंदोलन ने वो दिखा दिया भारतीय जनता पार्टी और सर, और पार्टियों को कि हर तीसरा मंत्री मध्य प्रदेश में OBC है। और आज भी हम कह रहे हैं कि अगर हमारी जनगणना नहीं कराई गई तो लोकसभा में चाहे कोई सा ही मुद्दा लेके आया, ये कितना भी करा लें, लेकिन जनगणना नहीं हुई तो इसके लिए सर जो भी विपक्ष की पार्टियां हैं, सरकार है, उनको ये पूरी तरह से ये मुँह खानी देखना पड़ेगी। और हम पिछड़े वर्ग के लोग तो इसी आंदोलन के साथ जनगणना कराना चाहते हैं।
मुख्यमंत्री लगातार OBC बनाए जा रहे हैं मध्य प्रदेश में, लेकिन चूंकि जो मुद्दे हैं वो वहीं के वहीं हैं, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, चाहे मुख्यमंत्री OBC बनाए जा रहे हो, चाहे प्रधानमंत्री अपने आप को OBC बोलें, चाहे प्रधानमंत्री ये बोलें कि हमने 27 परसेंट आरक्षण सत्ताईस परसेंट हमने मंत्री केंद्र में OBC बनाया, कुछ भी वो बोलें, इसका मतलब ये नहीं कि OBC का भला हो गया। एक प्रधानमंत्री OBC बनने से, एक मुख्यमंत्री OBC बनने से आप पूरी जनता का, पूरे वर्ग का भला नहीं कर सकते। अगर Mohan Yadav madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं तो पिछड़े मुख्यमंत्री हैं तो तिरपन परसेंट पचपन परसेंट जनसंख्या का आप भला एक व्यक्ति के आकलन से, एक व्यक्ति के मुख्यमंत्री बनाए जाने के आकलन कैसे आकलन कर सकते हैं? उसके लिए ज़रूरी है कि समाजवादी व्यवस्था पर चला जाए और वो तिरपन परसेंट लोगों को वो हक और अधिकार सुनिश्चित किए जाए जिनकी वो हकदार हैं, चाहे वो फिर जातिगत जनगणना से सुनिश्चित हों, चाहे वो आरक्षण से सुनिश्चित हों। आज जिस तरीके से आरक्षण पर कुठाराघात किया जा रहा है, जिस तरीके से जातिगत जनगणना पर कुठाराघात किया जा रहा है, कल भी हमारा सर्वोच्च मुद्दा जातिगत जनगणना था, कल भी हमारा सर्वोच्च मुद्दा मुद्दा आरक्षण था, और उसको दबाने के लिए अगर वो मुख्यमंत्री OBC बनाते हैं, उसको दबाने के लिए हर तीसरा मंत्री madhya pradesh के अंदर OBC बनाते हैं, तो उससे कुछ होने वाला नहीं है। ये सब जानते हैं, ये सब जग जाहिर है कि एक बार जब BJP के कोई मुख्यमंत्री बनता है, कोई मंत्री बनता है, तो उनके कमरे नोटों से भरे जाते हैं, लेकिन जो आम जनता है वो आज भी दो किलो अनाज पर जीवित है, जिसमें सबसे ज़्यादा जन प्रतिशत हमारे वर्ग के लोगों का है, दलितों का है, पिछड़ों का है। तो सबसे बड़ी बात है उनके वेलफेयर के लिए काम करना, और ये सारी बातें आइडेंटिफिकेशन के लिए, ये आइडेंटिफिकेशन दबाना चाहती है ये मनुवाद सरकार जो चल रही है, वो दलितों की, पिछड़ों की, आदिवासियों की आइडेंटिफिकेशन दबाना चाहती है। मैं जानता हूं कि आप धर्मेंद्र जी हैं, आप जानते हैं आप धर्मेंद्र जी हैं, लेकिन ये साबित कैसे होगा, ये आइडेंटिफाइड कैसे होगा कि धर्मेंद्र जी हैं, उसके लिए कुछ ठोस प्रमाण जारी करना पड़ेगा। और ये आइडेंटिफिकेशन इसी प्रकार का आइडेंटिफिकेशन है जातिगत जनगणना इस देश के पिछड़ों के लिए, इस देश के दलितों के लिए, इस देश के आदिवासियों के लिए। और BJP को ये समझना चाहिए कि वो अगर दलित और पिछड़ों का वोट ले रही है, आदिवासियों का वोट ले रही है, तो उनको उनके लिए काम करना पड़ेगा, नहीं तो मौकी खाना पड़ेगी। और हम ये ये भी कहना चाहते हैं BJP से कि आप जो इस देश के अंदर कुठाराघात कर रहे हैं, चाहे आपने बिहार में जो तोड़फोड़ करके किया हो, इससे पहले madhya pradesh में या किसी भी राज्य में तोड़फोड़ करके किया हो, दलितों के पिछड़ों के नाम पर आपने किया हो। आज मुख्यमंत्री Mohan Yadav बोलते हैं कि आ, मैं डायरेक्ट बोलते हैं कि मैं जातिगत जनगणना के पक्ष में नहीं हूँ और ना जहाँ होने देंगे, लेकिन इन्हीं के आका जो आ, उनका बयान है अमित शाह जी का कि हम जातिगत जनगणना के पक्ष में समय आने पर कराएंगे। इसका मतलब ये इन मुद्दों से डरे हुए हैं। विधानसभा में भी हमारा मुद्दा कारगर था और लोकसभा चुनाव में भी हमारा मुद्दा कारगर होगा। यही कारण है कि इनको मजबूर होना पड़ा कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने के लिए। यही कारण है कि ये गाली बकते थे, जो बड़ा भरा बोला बोलते थे नीतीश कुमार के लिए, उन्हें वापस लेने के लिए इन्हें मजबूर होना पड़ा, उन्हें तोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा कि देश में दलित और पिछड़ों का वोट लेना है। तो अगर इनको वाकई में दलित और पिछड़ों का वोट लेना है तो इन्हें जातिगत जनगणना की बात करनी होगी, और नहीं करेंगे तो इन्हें मौकी इस बार खाना पड़ेगी।
जातिगत जनगणना का मुद्दा विधानसभा चुनावों में जोर शोर से उठा था, लेकिन अब जो madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं वो मना कर रहे हैं।
चूँकि madhya pradesh के अंदर पिछले लगभग 20 साल से पिछड़े वर्ग का ही मुख्यमंत्री रहा है, लेकिन पिछले 20 सालों में madhya pradesh के अंदर क्या वाकई में पिछड़े वर्ग के लोगों के साथ न्याय हो सका है? क्या पिछड़े वर्ग के लोगों को उनकी आबादी, उनकी, उनके आबादी के अनुसार उनको उतना जो भागीदारी है वो मिल सकी है? जो आवे जो हमारे को reservation 27% मिलना चाहिए था, उसकी जगह 14% reservation हमको मिल रहा है। और 27% क्यों मिल रहा है? जब आबादी तिरपन परसेंट, बावन परसेंट जब बताई जाती है उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना के अनुसार, जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था अंग्रेज़ों के शासनकाल में, उन्हें आखिरकार क्यों ज़रूरत पड़ी कि उन्होंने जातिगत जनगणना करवाई? जातिगत जनगणना करवाने का उद्देश्य ये था कि समाज के साथ सामाजिक न्याय हो सके। क्योंकि भारतवर्ष के अंदर सदियों से अन्याय होता चला आया है। यहाँ पे बहुत सारी जातियों को मुख्य धारा से अलग रखने का काम किया गया है। यहाँ पर लोगों को योग्य और श्रेष्ठ बनने से रोका गया है। लोगों के दिमागों को, जो लोगों के दिमाग हैं, उन दिमागों का इस्तेमाल भारत के, भारत की जो प्रगति है, तरक्की है, उसमें नहीं होने दिया गया है। तो मेरा ये कहना है कि जब तक पिछड़े वर्ग के लोगों का इस देश के विकास में योगदान तभी हो सकता है जब उनको भागीदारी मिले। यहाँ madhya pradesh के अंदर आपने जैसे कहा कि पिछले कितने समय से यहाँ पे सीएम है, अब वो आज सीएम मना कर रहे हैं कि नहीं, आबादी की जनगणना नहीं होगी। आखिरकार क्या कारण है? ये हिडन एजेंडा क्या है? आखिरकार जब वहाँ पर किसी व्यक्ति को, पिछड़े वर्ग के व्यक्ति को बिठाया जाता है, तो क्या उसको इसलिए बिठाया जाता है कि वो पिछड़े वर्ग के हक और अधिकारों की लड़ाई लड़ने की बजाय उनके जो हक अधिकार हैं उसको दबाने का काम करे? तो यहाँ पर पिछले बीस साल से लगातार BJP के द्वारा ये क्लियर कट किया जा रहा है madhya pradesh के अंदर, यहाँ पे पिछड़े वर्ग के लिए नहीं किया जा रहा। पिछड़े वर्ग के जो आरक्षण है उसको बिल्कुल भी देने का काम नहीं किया जा रहा। मैं चाहता हूं कि पिछड़े वर्ग का आरक्षण यहाँ जो चौवन परसेंट आबादी है उसके अकाउंट चौवन परसेंट आरक्षण होना चाहिए।
महिला बिल की भी बात हो रही है लगातार, महिला बिल पर सियासत हो रही है, उस पर क्या कहेंगे आप?
महिला बिल में इसलिए रुका हुआ पड़ा है महिला बिल कि इसमें वर्टिकल reservation नहीं है। महिलाएं को जो reservation दिया गया है लोकसभा विधानसभा में, लेकिन उसमें पिछड़ों की महिलाएं, दलितों की महिलाओं को reservation नहीं दिया गया है। पिछड़ों की महिलाओं को, दलितों की महिलाओं को जब तक reservation नहीं मिलेगा तो उसमें भारत देश का सही प्रतिनिधित्व महिलाओं का नहीं हो पाएगा। महिलाओं का अगर वास्तव में प्रतिनिधित्व देना है तो हर वर्ग की महिलाएं उसमें होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल के साथ साथ जब तक वर्टिकल reservation नहीं होगा तब तक उस बिल का कोई मतलब नहीं है। इसलिए हमारा ये आंदोलन है। हम लोग madhya pradesh में हमने जो आंदोलन चलाया है जातिगत जनगणना का और समान समानुपातिक भागीदारी का, उसको पहली बार किसी राष्ट्रीय पार्टी ने अपने हाथ में लिया है। तो वो तभी लिया है क्योंकि उस मुद्दे में दम है। राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस आज कह रही है कि हम जातिगत जनगणना कराएंगे, तो हम उसको सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने हमारे मुद्दे को पकड़ा है। हालांकि आज़ादी से पहले जातिगत जनगणना ब्रिटिश काल में होती थी, लेकिन जब कांग्रेस का शासन आया तो उन्होंने जातिगत जनगणना नहीं कराई, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। आज राहुल गांधी उस मुद्दे को पूरी तरह उठा रहे हैं। और जातिगत जनगणना में केवल यही नहीं है कि केवल गिनती हो, उसके सामाजिक और आर्थिक पूरा प्रवेश व्यक्ति का बिल्कुल एक्सरे की तरह निकल के आता है। वो लोग जो ये चाहते हैं कि आरक्षण नहीं होना चाहिए, उनके लिए भी जातिगत जनगणना जरूरी है। जब जातिगत जनगणना हो पाएगी, हो जाएगी तो ठीक से वो भी बता पाएंगे कि देखिए समाज में कोई पिछड़ा हुआ नहीं है तो आरक्षण की जरूरत नहीं है। इसलिए हम कहते हैं कि पहले एक्सरा होने दीजिए। भारतीय जनता पार्टी की सरकार कह तो दी थी कि प्रतिनिधित्व देंगे हम, लेकिन जातिगत जनगणना नहीं कराएंगे। जब आप जातिगत जनगणना नहीं कराएंगे तो कैसे प्रतिनिधित्व आप सुनिश्चित कर पाएंगे किस वर्ग का कितना प्रतिनिधित्व हो। इसलिए जातिगत जनगणना जरूरी है।
लोकसभा चुनाव 2024 अब करीब हैं, तो ऐसे में अब आ, मुद्दों को लेकर किस तरह की तैयारी है OBC वर्ग की?
मुद्दे तो बहुत हैं OBC के लिए। सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि सबको साथ लेकर नहीं चल रहे, सब अलग अलग चल रहे हैं। चंद लोगों के हाथ में पूरा खिलौना है, पूरा पूरा मुद्दा उनके हाथ में है, जो चाहे वो कर रहे हैं। जातिगत जनगणना की बात हो या महिला आरक्षण की बात हो, लड़ाई तो लड़ना पड़ेगी। इन नेताओं के दिमाग में इन वर्गों के लिए कुछ है ही नहीं है। आज सरकार BJP की बैठी है तो हिटलरशाही चल रही है और पूरा दिल्ली से रिमोट चल रहा है। तो कुल मिला के यही है, इसके लिए जनसंघर्ष करना पड़ेगा, सड़कों पर उतरना पड़ेगा और लड़ाई इसको आर पार की लड़ना पड़ेगी। कितने कामयाब होते हैं ये समय बताएगा इसके लिए।
विधानसभा चुनाव के बाद अब 2024 का लोकसभा चुनाव करीब है, सरकार किसी की भी बने, आपके क्या मुद्दे रहेंगे? और आप
देखिए, कल भी हमारा मुद्दा जातिगत जनगणना था, कल भी हमारा मुद्दा आरक्षण था, कल भी हमारा मुद्दा सामाजिक न्याय था। हमारा कल भी मानना था कि इस देश के गरीब वंचितों को, दलितों को, पिछड़ों को, आदिवासियों को उनके हक और अधिकार सुनिश्चित होना चाहिए और आज भी हमारा यही मानना है। चाहे इस देश के अंदर किसी भी राज्य का चुनाव हो, चाहे मध्य प्रदेश का चुनाव हो, हम मध्य प्रदेश से बात कर रहे हैं, या इस देश की सरकार को चुनने का चुनाव हो। और दो महीने बाद जब चुनाव मध्य देश की सरकार को चुनने का हो रहा है तो देश की सरकार से भी उतनी ही ताकत से हम लड़ेंगे और कहेंगे कि, आ, और कि इस देश में जातिगत जनगणना जरूरी है। जो भी सरकार चुनी जाए उसको सर्वप्रथम जातिगत जनगणना की बात करना पड़ेगी और नहीं करेगी तो जिस तरीके से हम पिछली मर्तबा भी कई बार हम मध्य प्रदेश की सड़कों पर, देश की सड़कों पर हम सरकारों का विरोध करते हुए आए हैं, उनकी नीतियों को कुनीतियों का विरोध करते हुए आए हैं, वो भी हम करते रहेंगे। और आज भी हमारी यही मांग है नरेंद्र मोदी सरकार से कि जातिगत जनगणना पर स्पष्ट अपना रुख बताए सरकार कि उनका क्या मानना है। सिर्फ इस, इस बात से नहीं चलेगा कि उन्होंने दलित राष्ट्रपति बना दिया, आदिवासी राष्ट्रपति बना दिया और दलित OBC प्रधानमंत्री बना दिया, OBC मुख्यमंत्री बना दिए, सिर्फ इस बात से नहीं चलेगा। और चाहे कोई भी दल हो, चाहे वो BJP हो, चाहे कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी हो, बसपा हो, आम आदमी पार्टी हो, कोई भी हो, सबको अपने अपने रुख स्पष्ट करना होंगे कि अब लड़ाई इन मुद्दों पर होगी और वो मुद्दे होंगे सिर्फ जातिगत जनगणना और आरक्षण और इस देश के दलित पिछड़ों के हक और अधिकारों की सुनिश्चित करने वाले मुद्दे।
तो ये थे OBC वर्ग के लोग। इनका साफ तौर पर कहना है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में किसी भी पार्टी की सरकार बने, लेकिन OBC के जो मुद्दे हैं वो सर्वोपरि रहेंगे। ऐसे में अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती तो वो एक बार फिर सड़कों पर उग्र रूप से उतरेंगे और अपनी मांगों को सरकार को मानने के लिए विवश कर देंगे। ग्वालियर से Dharmendra Sharma, TV9 digital, Madhya Pradesh.